नमस्कार, स्पोर्ट सेक्ट में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ विकास पगेट अरजुन तेंदुलकर, जो कि सचिन तेंदुलकर के सुपुत्र है उनको डेब्यू को लेकर केस फैन्स अकसर कई सवाल पूछते हैं से बाट देख रहे हैं क्योंकि अरजुन तेंदुलकर पहले नेट बॉलर हुआ गरते थे मुंबई इंडियस में फिर स्कॉर्ड में आए, इस साल भी मुंबई इंडियस ने अरजुन तेंदुलकर को 30 लाग में खरीदा लेकिन IPL 2022 में अभी तक एक भी मैच में खेलने का मौका नहीं दिया है हाला कि टीम शुरूआती आठ मुकाबले हारी थी उसके बाद एक मैच जी थी तो इस पर इस टॉपिक पर महिला जैवर्दे ने जो की हेड कोच है मुंबई इंडियस के उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने बखुबी जवाब दिया और सब कुछ समझाया और एक इशारा ये भी किया कि अगले मैच में उनको डेव्यू करा सकती है मुंबई इंडियस अगले मैच में जो की शुकरवार को होगा गुजिरा टाइटन से उस मैच में अरजुन तिंदुलकर को मौका दिया जा सकता है क्या कुछ का महिला जैवर्दने आपने आपको सब कुछ बताएंगे आप वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा महिला जैवर्दने कमाल के कोच है और Mumbai Indians के लिए भी उनकी जो experience है उनकी जो expertise है वो काम आ रही है लगातार बड़िया कोचिंग करते है Mumbai Indians में वो और इससे पहले भी दे कि माने जाने माने कोचिस हैं इंटरनेशनल लेवल के हम बात करें तो महिला जैवर्दने को कोच रखने के लिए ज्यातर क्रिकेट बोर्ट्स जो है वो अपने इच्छा जाहिर करते हैं और महिला जैवर्दने बड़े कोच हैं क्रिकेट की समझ रखते हैं बहुत अच्छी समझ रखते हैं बारीक रखते हैं प्लेयर्स की भी तो जब उनसे पूचा गया कि अरजुन तिंदुलकर को कब मौका देंगे आप तो उन्होंने जवाब दिया उन्होंने कहा कि हमारी टीम इस सीजन जो है आठ मुकाबले नहीं जीत पाई लेकिन कॉम्बिनेशन का सारा खेल है अम बढ़िया कॉम्बिनेशन तलास रहे हैं और हम थोड़ा बैंच पर बैटे लोगों पर भी ध्यान देंगे और बैंच की स्ट्रेंथ को भी आजमाने की कोशिश करेंगे अरजुन तिंदुलकर के बारे में ये भी कहा हूँ अगर टीम का कॉम्बिनेशन बैठता है सामने वाली टीम के साथ मैच अप होता है हमारे जी साथ सामने वाली टीम का स्थर है अभी आई पेल 2022 में उसी स्थर की अगर हमारी टीम रहेगी तो अच्छा होगा और उस स्थर में उस स्थर में उस कॉम्बिनेशन में अगर अरजुन तिंदुलकर फिट हो जाते हैं तो उनको जरूर खिलाएंगे साथ उन्हों ने ये भी का कि हम मैदान पर अपनी बेस्ट 11 जो है बेशते हैं ताकि हमें जीत मिल जाए हार का मूँ ना देखना पड़े इसलिए उनका मानना है कि अगर अरजुन तिंदुलकर ब बढ़िया गेंदबास हैं उनके बारे में ये भी कहा जाता रहा है कि सचिंदुलकर के बेटे हैं तो मुंबई ने उनको जल्दी पिक कर लिया जल्दी खरीद लिया बागी खिलाडियों को नहीं करीतने हैं लेकिन वह बात सरासर गलत है क्योंकि मुंबई इंडियंस के इंडिया को दिये हैं साथ ही अगर इस सीजन की 2022 आईपियल की बात करें तो डेवल प्रेविस और तिलक वर्मा को मौका दिया और उन्होंने लगातार अच्छा भी प्रदर्शन किया आईपियल 2022 में टीम के लिए तो यू यंग टैलेंट को मौका देने के लिए मुंबा प्रिवारवाद का बिल्कुल भी इस्तिमाल नहीं किया कभी भी नैपोटिजम को लेकर के उनके उपर सवाल नहीं उटे क्योंकि प्रतिबा होते हुए भी अगर एक बड़े खिलाडी का बेटा डगाउट में बैटा है तो इससे आप समझ सकते हैं कि यहां पर परिवारव करते हैं तो हम उनको मौका दे सकते हैं और माना यह जा रहा है उनके इस बयान के बाद कि अब जो गुजराड टाइटन से 6 तारिक को मुकाबला होगा उस मुकाबले में मौका दिया जा सकता है अरजुन तिंदुलकर को तो अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या मुंब बाजी हमें कभी तो दिखाईए तो देखते हैं कि मौका देते हैं नहीं देते हैं बागे आप किस तरीक से देखते हैं महिला जायवर देने के इस बयान को आपको क्या लगता है क्या मौका दिया जाए गा अरजुन तिंदुलकर को या नहीं आप हमें कमेंट करके वीडियो को लाइक कीजिए, स्पोर्स और आईपेल से जुड़ी तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमेशा की तरह इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया